मैं Islamuddin Khan और आप देख रहे हैं prahar times. एक कांस्टेबल को कार की बोनट पर करीब चार किलोमीटर दूर तक लटका कर ले गया, जिससे कांस्टेबल की जान पर आफत बन गई। तस्वीरों में आप देख सकते हैं कि कार की बोनट पर लटका हुआ ये कांस्टेबल और उसे रोकने की कोशिश भी की जा रही है। ये पूरा मामला मध्य प्रदेश के Indore का है, जहां चेकिंग के दौरान इस कार को रोकने की कोशिश की गई तो कांस्टेबल पर मुसीबत बन आई। घटना को लेकर हेड कांस्टेबल शिव सिंह ने क्या कुछ पूरी जानकारी दी है, आपको सुनाते हैं।
उसने गाड़ी स्टार्ट की तो मैंने कहा आगे मैं खड़ा हाथ दिया रुक जाइए, तो इसने बोला हट जा यहाँ सामने से, नहीं तेरे ऊपर चढ़ा दूंगा। मैंने कहा ऊपर चढ़ाएगा तो ऐसे थोड़ी चढ़ाएगा, तो उसने कहा नहीं हट, नहीं हटा। तो उसने स्टार्ट किया तो मैं समझ रहा था कि रुक जाएगा, ये रुका नहीं, मेरे ऊपर चढ़ाया। तो चढ़ाया तो मैं इसको बोनट पकड़ के लेट गया बोनट के ऊपर। बोनट के ऊपर लेटने के बाद भी नहीं इसने रोका, वो कुछ दूर तक मैं लेटा ही रहा। फिर कुछ समय स्पीड में भगाते हुए ब्रेक मार रहा है, कभी कभी कट मार रहा है, तो जिससे मैं उछल जाऊं। तो <clears throat> फिर मैं जो पकड़ मजबूत दोनों हाथ से पकड़ लिया। मैंने कहा भगवान ही मेरा मालिक है। मैंने पकड़ के फिर अपने को कंट्रोल करके इसकी बोनट पे बैठ गया चलती गाड़ी में। उसने रोका नहीं, मैं बैठ गया। बैठने के बाद उसने ऐसे ही अरब गाड़ी चलाते हुए ते, तेज स्पीड में वो सतसाई चौराहे से लसुड़िया थाने तक ऐसे ही लाया। हमारे पीछे हमारे अधिकारी थे जो बुलेट से मोटरसाइकिल से पीछा कर रहे थे, रोक रहे थे, आवाज़ दे रहे थे, तो नहीं रोक रहा था। आगे जाके सामने ट्रकों को रास्ता बंद कराया, ट्रक रुकवा करके रास्ता बंद कराया। तो इस लसुड़िया थाने के अंदर घुसेड़ा, रोक रो, घुसेड़ने के बाद जब वहाँ देखा, इसको निकाला, इसके पास एक पिस्टल, एक रिवाल्वर और कारतूस जिंदा इसके सीट के बगल में रखे हुए मिले।
हालांकि आरोपी कार चालक को पकड़ लिया गया है और उसके पास से लाइसेंसी पिस्टल भी बरामद की गई है और इस पूरे मामले में पुलिस ने एफ I R भी दर्ज कर लिया है। इस पूरे मामले पर सूबेदार सुरेंद्र सिंह ने क्या कुछ बताया है, आपको सुनाते हैं।
देखिए, ये घटना तो एक लापरवाही नहीं बोल सकते इसको, बहुत आपराधिक प्रवृत्ति की घटना है। और ये जिसने भी ये कार चालक जो है केशव उपाध्याय, इसके पास से पिस्टल भी मिली है गाड़ी से, बता रहे हैं वो लाइसेंसी है। लेकिन जो पुलिस हमारे हेड साहब हैं उनकी जान आज बच गई है, बहुत बड़ी हमारे लिए एक संतुष्टि है। उसके बाद उसको हमने भगने नहीं दिया और पकड़ लिया, थाने के अंदर है और उसके ऊपर सख्त से सख्त कार्रवाई की जाएगी, इसमें कोई संदेह नहीं।
अभी शिकायत की है थाने पर आपने प्रकरण दर्ज?
शिकायत नहीं, उसकी एफ I R दर्ज हो गई है, कॉपी मेरे हाथ में है, उसके बाद ही मैं यहाँ से जा रहा हूँ।
सर ये आ, कितने किलोमीटर तक आ, ले जाते हैं?
ये चार किलोमीटर का उनको बोनट के ऊपर लेके आया है। ये एक तारीफ़ काबिल है। मैं उन हेड साहब को बहुत बहुत मतलब एक कमेंटेटर कमेंट कॉन्ग्रेचुलेसन के वो हकदार हैं कि उन्होंने अपनी वर्दी की इज्जत के साथ साथ अपने जीवन की परवाह ना करते हुए उसको, उस अपराधी को भागने नहीं दिया।